Hello everyone, welcome to ScoreShala. आज हम देखने जा रहे हैं class 9 history का chapter socialism in Europe and the Russian revolution, और आज हम देखेंगे Russian society को। तो चलो डिस्कस करते हैं Russian society के बारे में। Workers were a divided social group. तो सर जो वर्कर्स थे ना वो एक डिवाइडेड सोशल ग्रुप था। Some had strong links with the villages from which they came. कुछ वर्कर्स का अपने गांव से बहुत अच्छा लिंक था। Others had settled in cities permanently, और उनमें से कुछ ऐसे भी थे जो है ना सिटीज में परमानेंटली सेटल हो चुके थे। तो हम ये देख रहे हैं कि सर जो वर्कर्स है ना वो डिवाइड हो रखे थे। एक तो थे जो है ना परमानेंटली सिटीज में है ना डिवाइड हो रखे थे, सेटल हो रखे थे, और उनमें से कुछ ऐसे भी थे जो अपने विलेजेस से आज भी जुड़ रखे थे। Workers were divided by skills. अब बात करते हैं कि सर जो वर्कर्स है ना, पहले तो हमने क्या देखा कि सर वर्कर्स डिवाइड हो रखे थे सोशल ग्रुप, मतलब सर कुछ वर्कर्स अपने गांव से जुड़े थे, कुछ नहीं जुड़े थे। अब हम बात कर लेते हैं स्किल्स की। कुछ वर्कर्स के पास स्किल्स अच्छी होती थी। अब metal workers of Saint Petersburg recalled metal workers consider themselves aristocrats among other workers. तो सर जो मेटल वर्कर्स थे ना उनकी उस टाइम बहुत ही ज्यादा वैल्यू थी। सेंट पीटर्सबर्ग के जो मेटल वर्कर्स थे वो खुद खुद को क्या बोलते थे, एरिस्टोक्रेट्स बोलते थे। किनका सर, उन्हें अपने वर्कर्स का। अदर वर्कर्स के लिए वो क्या थे सर, वो एरिस्टोक्रेट्स थे। मतलब सर उनकी वैल्यू इतनी थी कि सर वो खुद को अपने आप को क्या बोलते थे, एरिस्टोक्रेट्स बोलते थे। Their occupation demanded more training and skills. अब ऐसी क्या बात थी, ऐसा उनमें क्या अलग था कि सर उनको है ना सब एरिस्टोक्रेट्स बोलते थे, उनको है ना वर्कर्स के बीच में एरिस्टोक्रेट्स समझा जाता था। तो सर हम ये देख सकते हैं कि सर उनकी जो ऑक्यूपेशन की जो डिमांड थी उसे बहुत ज्यादा ट्रेनिंग की जरूरत थी, उन्हें बहुत ज्यादा स्किल्स की जरूरत थी ताकि वो क्या बन सके, एक मेटल वर्कर्स वो बन सके। फिर हम देखते हैं women made up 31% of the factory labour force by 1914। तो सर 1914 में ये देखा गया कि सर वुमेन्स का जो पार्टिसिपेशन है फैक्ट्री वर्करशिप में वो भी बहुत ज्यादा था। लगभग लगभग 31% जो है ना वर्कर्स थी वो कौन थी, वो सब वुमेन्स थी। अब ये जो सिनारियो है, ये जो हम डेटा देख रहे हैं, स्टैट देख रहे हैं, वो कब का है, 1914 का है। फिर हम देखते हैं but they were paid less than men. Sir हमने ये तो देखा कि सर जितना ओवरऑल पार्टिसिपेशन है उसमें से 31% कौन है, सो वुमेन्स है। अब पर सर जो वुमेन्स है ना उनको सर कम पे किया जाता था मैन के कंपेयर में, between half and three quarters of a men's wage. तो सर जो मैन की जो वेज थी ना उसका 3/4 या फिर हम देखते हैं कितना सर हाफ, तो लगभग लगभग उनके साथ क्या हो रहा था, डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था। ऐसे में division among workers showed themselves in dress and manners too. और सर जो डिवीजन है, जो वर्कर्स का डिवीजन है ना, वो उनके जो जिस तरीके से उनका पहनावा था, उनका जो खुद को ड्रेस करने का जो तरीका था, उनके जो मैनर्स थे ना, उसके अकॉर्डिंग भी हम बता सकते थे कि सर जो वर्कर्स है वो कैसे है, सर ये दूसरे वर्कर्स हैं, सर इनमें क्या है, इनमें कुछ डिवीजन हो रखा है, ये अलग, ये वाले वर्कर्स अलग हैं। तो हम ये देखते आ रहे हैं कि सर सोसाइटल जो चेंजेस है वो बहुत ज्यादा हो रहे थे उस टाइम पीरियड में। Some workers formed association to help members in times of unemployment और financial hardship, but such association were few. अब ऐसे में कुछ वर्कर्स ने क्या बना लिए थे, कुछ एसोसिएशन बना लिए थे। अब इन एसोसिएशन का क्या काम था कि सर जितने भी उनके मेंबर्स हैं उनको अनएम्प्लॉयमेंट के टाइम या फिर फाइनेंशियल हार्डशिप्स के टाइम उन्हें वो क्या करते थे, हेल्प करते थे। पर सर जो ऐसे एसोसिएशन थे जो है ना दूसरे वर्कर्स को हेल्प करते थे, ऐसे एसोसिएशन उस टाइम में बहुत कम ही देखे जा सकते थे। डिस्पाइट डिवीजन, अब सर हम एक बार डिवीजन को हटा देते हैं, workers did unite to strike work, stop work when they disagreed with employers about dismissals और वर्किंग कंडीशन। तो सर ये भी देखा जाता था कि सर ये जो वर्क एसोसिएशन है, अब सर जब वो एसोसिएशन फॉर्म कर चुके हैं, जब वो एक ग्रुप को फॉर्म कर चुके हैं, तो सर हम ये समझ सकते हैं कि अगर उस ग्रुप के साथ कभी भी किसी भी तरीके का डिस्क्रिमिनेशन होगा, किसी भी तरीके का भेदभाव होगा, या उसे लगेगा कि सर मुझे वो राइट्स नहीं दिए जा रहे जो मेरे पास होने चाहिए थे, तो सर वो ग्रुप क्या करेगा, तो सर वो ग्रुप स्ट्राइक पे चला जाएगा। और हुआ भी कुछ ऐसा ही कि सर कई सारे ऐसे वर्कर्स थे जो खुद को अपने आप को यूनाइट करते थे और साथ ही साथ एक स्ट्राइक को वो ऑर्गेनाइज कर देते थे, ताकि सर वो किसके खिलाफ, किसके अगेंस्ट में खड़े हो सके, ताकि सर वो एम्प्लॉयर्स के अगेंस्ट में खड़े हो सके, अपनी वर्किंग कंडीशंस के अगेंस्ट में वो खड़े हो सके। This strike took place frequently in the textile industry during 1896 to 97 and in the metal industry during 1902। और ये जो स्ट्राइक थी ना वो देखी गई थी सर टेक्सटाइल इंडस्ट्री में कब सर, 1896 से 97 के बीच में, और सर मेटल इंडस्ट्री में अभी ऐसी स्ट्राइक की जा रही थी कब सर, 1902 के अंदर। फिर हम देखते हैं इन दी कंट्री साइड। अब हम चलते हैं कंट्री साइड की तरफ। Peasant cultivated most of the land. तो सर जो पीजेंट्स होते थे वो कल्टीवेट करते थे मोस्ट ऑफ द लैंड को, बट द नोबेलिटी है and the crown and the orthodox church own large properties. जैसा कि हमने फ्रेंच रेवोल्यूशन के अंदर भी देखा था, अब ये जो सोसाइटी थी ना वो भी डिवाइड हो रखी थी। कैसे डिवाइड हो रखी थी, क्योंकि सर इनके पास कौन था, सब फर्स्ट एस्टेट याद है फ्रेंच सोसाइटी वाला, तो सर इनके पास कौन थे, सर इनके पास चर्च थे, मतलब सर इनके पास क्लर्जीज थे, इनके पास सर नोबल्स थे, और साथ ही साथ इन सबको कंट्रोल करने वाला कौन था, मोनार्क था, जो हम किसे कह देते हैं, जो हम जार निकोलस सेकंड को कहते हैं। तो ऐसे में हमें समझ में आता है कि सर इन्हीं ही लोगों ने क्या कर रखा था, पूरे लैंड को ऑक्यूपाई कर रखा था। लैंड की जो ओनरशिप थी वो किसके पास थी, क्लर्जीज के पास थी, चर्च के पास थी, जो नोबल्स थे उनके पास थी, और साथ ही साथ जो जो वहां का राजा है, जो वहां का किंग है, जो वहां का मोनार्क है, उसके पास भी कई सारा लैंड वहां पे था। फिर हम देखते हैं they were also deeply religious, और साथ ही साथ वो जो लोग थे वो बहुत ही ज्यादा रिलीजियस थे, बस except in a few cases they had no respect for the nobility. तो सर चर्च के लिए तो फिर भी कहीं ना कहीं वर्कर्स के मन में क्या थी, रिस्पेक्ट थी, पर सर जो नोबल्स थे उनके लिए किसी भी तरीके की उनके मनों में रिस्पेक्ट नहीं देखी जाती थी। क्यों नहीं देखी जाती थी, क्योंकि सर जो नोबल्स है ना वो बहुत ही ज्यादा एक्सप्लॉइट करते थे उस टाइम के पीजेंट्स को। Nobles got their power and position through their services to the tsar.
not through local popularity. तो सर जो नोबल्स है ना, नोबल्स को पावर कहाँ से मिली थी, पोजीशन कहाँ से मिली थी? सर उन्होंने लोगों के बीच में कुछ ऐसा काम नहीं किया था जिससे वो पॉपुलर हो जाए। वो सिर्फ और सिर्फ क्या कर रहे थे, वो सर अपनी सर्विस दे रहे थे जार को, जार को खुश रख रहे थे ताकि सर ज्यादा से ज्यादा उनके पास क्या बन सके, पावर बन सके और साथ ही साथ उनको एक सोसाइटी में पोजीशन भी मिल सके। तो हम ये समझ सकते हैं कि सर जो नोबल्स है वो किसके ऊपर डिपेंडेंट थे, वो सर जार के ऊपर डिपेंडेंट थे। This was unlike France where, और अब ये जो सिनारियो है ये फ्रांस से कुछ अलग था। During the French Revolution in Brittany peasants respected nobles and fought for them. पर सर देखा जाता है कि सर जो ब्रिटनी का जो रेवोल्यूशन हुआ था उसमें ये देखा गया कि सर जो पीजेंट्स है ना उन्होंने रिस्पेक्ट करी नोबल्स की और वो नोबल्स की तरफ से क्या कर रहे थे, लड़ रहे थे। In Russia peasants wanted the land of the nobles to be given to them. अब रशिया के अंदर जो पीजेंट्स थे ना, पीजेंट्स का ये मानना था कि सर जो ये लैंड है इस लैंड को नोबल्स से छीन लेना चाहिए और किन्हें दे देना चाहिए, उन्हें सोसाइटी को, उन्हें पीजेंट्स को दे देना चाहिए ताकि सर जो सोसाइटी है सोसाइटी का रूल हो सके लैंड पे। Frequently they refuse to pay rent and even murdered landlords. तो सर ऐसा भी देखा गया कि जब उनकी बातें नहीं मानी गई तो सर उन्होंने धीरे धीरे रेंट को है ना, रेंट पे करने से रिफ्यूज कर दिया और साथ ही साथ कई सारे लैंडलॉर्ड्स को उन्होंने, लैंडलॉर्ड्स का उन्होंने मर्डर भी कर दिया। फिर हम देखते हैं इन 1902, 1902 का एक इवेंट था, this occurred on a large scale in South Russia. ऐसा है ना राज रशिया के अंदर होना शुरू कर देता है and in 1905 such incident took place all over the Russia. और 1905 के अंदर ऐसे इंसिडेंट्स जो थे वो पूरे रशिया के अंदर ही प्लेस होना शुरू हो चुके थे। Russian peasants were different from other European peasants in another way. अब सर जो रशियन पीजेंट्स थे ना वो यूरोपियन पीजेंट्स से बहुत अलग थे। सर ऐसे में they pooled their land together periodically and their commune mir divided in according to the needs of individual family. अब सर समझ में आया है कि सर कहीं ना कहीं Socialism जो है ना वो तो सर नेचुरली उनमें था ही था। कैसे सर कि जो रशियन जो होते थे, रशियन पीजेंट्स जो होते थे ना, वो क्या करते थे, वो अपने लैंड्स को कम्यून करते थे पीरियोडिकली, उन्हें मिला देते थे और मिला के वो क्या करते थे, वो उसके ऊपर कल्टीवेशन किया करते थे। और ऐसे में जितना भी उसके ऊपर प्रॉफिट होता था, जिसे वो कम्यून कहते थे, जिसे वो मीर कहते थे, उसे फिर जिस फैमिली की जितनी इंडिविजुअल नीड है उसके अकॉर्डिंग उसे डिवाइड कर दिया करते थे। तो बच्चों आज के इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। Thank you.